नमस्कार विद्यर्थिमित्रो विद्याकुल मा आप सवनु हार्तिक स्वागाच्छ। आजे आपड़े जुवानाची चेप्टर नंबर साथ भागीदारी पेढीनु विशर्जन। अन्या भागीदारी पेढीना विशर्जन मा आजे आपड़े जुवानाची ये परिक्षमा पुछाता मौस्ट आइमपी दाखला त्राण गुण वाला। आ चेप्टर माथी आपणने त्राण गुण ना दाखला MCQ औने SQ पुछाईशे। किटला किटला पुछाईशे एक कोरोना काल दर्मियान अलग-अलग होईशे। एक MCQ पुछाई, बे पुछाई, दाखलो एक पुछाई, बे पुछाई, अथवा त्राण पुछाईशे। पण, आजे हुँ तमने जे करावा जे रही हो छुने, ए परिक्सामा डेफिनेटले पुछाईशे, एक अथवा तो बे दाखला तो जोईए, परिक्सामा आपनने आ चेप्टर माथी MCQ पुछाई छे, शोट क्वेस्चन पुछाई छे, अन्ने त्राण गुणना दाखला पुछाई छे, या दराग जो, दाखला एकदम सिम्पल छे, जिवरी ते आपने चेप्टर नमबर चा, भागी दारी नू पुनर गठम माँ पन, जे त्राण गुणना दाखला हाता लाब ने त्याग वळा, एवाज दाखला, आइया पुछाई छे, त्या हाथु, मोटा दाखलामाँ पुन्न हमूलियांगान खातू, और आया, मोटा दाखलामा अशे, माल मेलकत निकाल खातू, सिम्वरी पेढी नू व भागीदारी विशय प्रवेश, बिजु चेप्टर ये तुँ भागीदारी पेढ़ी ना वार्षिक हिसाब, के भागीदारी विशय प्रवेश पछी वार्षिक हिसाब जोता ता, पच्छी ये जे पेढ़ी छे एन्नू आपड़े जोयोतु पागडी, के विक्षे कहे जितन पच्छी एमा जे भागीदार होई एनना नफ्फा नुक्षान प्रमाण मा जो भविश्य मा फेरफार करवानो होई चौथु चेप्टर जुयतु भागीदारी नो पुनर गठनी जुना भागीदार होई ए जुना भागीदार मा कोई भागीदार नो प्रवेश थाई पांच मुँ चेप्टर जोयतु प्रवेश भागीदार में चठ्थू चेप्टर कोई जुनी भागीदारी पेडि माथी एक भागीदार निवृत थाई यत्वा तेमनु म्रुत्यू थाई तो कईया संजगु माँ थाई केवी रिते थाई चठ्था चेप्टर माँ जुए दू अन्ने आ सात्मा चेप्टर माँ आपडे जुवा नुछे भागीदारी पेडिनु विसर्जन विसर्जन एटले के टोटली भागीदारी पेडि काईदा कीये रिते एनो अस्त थाई जाई एने केवाई भागीदारी पेडिनु विसर्जन स्टार्टिंग माँ आपडे स्थापना गरी थी सातमा चेप्टर मा आपड़े विसर्जन करवानुशे तो सव प्रथम आपड़े जुए भागी दारी पेढी नू विसर्जन कई रिते थाई शे सव प्रथम मानी लियो के आईया आपनने आपेलू छे पाकु सर्वयू अने आईया विसर्जन समये एक खातू बनावा मा वेशे पेलू के भागी दारी ना पुनर गठन समये मिलकतो ने देवा ना पुनाह मुल्यांकन नौध माटे पुनाह मुल्यांकन खातू बनावता एविज रिते मिलकतो अने देवा ना निकाल माटे विसर्जन मां माल मिलकत निकाल खातू बनावा मा वेशे तो अईया हूं लखिश माल मिलकत निकाल खातू पुनाह मुल्यांकन खातू अईया माल मिलकत निकाल खातू पाको सर्वयो आप पन्या पेलू होई डाबी बाजुने केवाई मोडी देवा जम्णी बाजुने केवाई मिलकत लेना तो अईया उधार बाकी अईया जमा बाकी सव प्रथम तो के भागी दारी पेड़ी नू आपड़े विसर्जन करवू छे तो सव प्रथम जेटली जेटली पन आपड़ी पास से मिलकतो छे जेटली जेटली पन आपड़ी पास से मिलकतो छे ए बद्धाज मिलकतो ना खाता बंध करवा पड़े तो खाता बंध करी ने क्या लाववा मावे तो के माल मिलकत निकाल खाता नी उधार बाजू सवप्रतम मिलकतोना खाता बंद करी माल मिलकत निकाल खाता नी कई बाजू लाववा मावे शे तो के उधार बाजू एविज रिते मुडी देवा बाजू देवा औने अनामत आपेली हो आई एना खाता बंद करी औने क्या लावा मावे तोके माल मिलकत निकाल खाता नि जमाबाजू अनामत अने देवा सवप्रथम खाता बंद करवाना जे खाता चालो है दर वर्ष आगल वत्ता होय इनि रकम मा वधारो अथ्वा तो घटारो थोतो होय ऐ खाता सोप्रथम बंद करवाना औने एने जो मिलकत होए तो माल मिलकत निकाल खाता नी उधर बाजू लही जवानू," büyetant तियार वची आजे मिल्कतो छे एन्या खातू बंद केरू, हवे नु वेचान करो तो तमारे फरिवकत वेचो तो माल मिल्कत निकाल खाता नि जमा बाजू मिल्कतो लो leaning जवा नी खाता बंद करो तो माल मिलकत निकाल खाता नी उधार बाजू, वेचो तो माल मिलकत निकाल खाता नी जमा बाजू, एविज रिते अनामत, खातो बंद करो तो माल मिलकत निकाल खाता नी जमा बाजू, हवे देवा नी चुक अउनी थाए, अनामत तो नुन ने, देवा नी च चुकवनी थाई तो चुकवो तो माल मिलकत निकाल खातानी उधार बाजु आमनोंद वालू चेप्टर छे दोरण 11 चेप्टर नम्बर 4 आमनोंद त्यारे अपना शिक्षक द्वारा केवा माईवो शे के आ एकाउंद नू बो एटले बो अगत्य नू चेप्टर छे चेप्टर नू चेप्टर प्रवेश्ममा आमनोंद काम आवीती निवश्टि मापना आमनोंद काम आवीती five one four दोर फॉनर गठन मापना आकाम आवीती हवे जे आपने जोवाना छी ए भाग बेनु पेलू चेप्टर एमा पना आमनों छे आने बिजु चेप्टर एमा पना आमनों छे आमनों पीछा नहीं छोडेगे ठीके? मिलकतोंना खाता बंद करी माल मिलकत निकाल खाता नी उधार बाजू वे चान करी माल मिलकत निकाल खाता नी जमा बाजू देवाना खाता बंद करी माल मिलकत निकाल खाता नी जमा बाजू चुकाओनी माल मिलकत निकाल खाता नी उधार बाजू देवानी चुकाओनी થેયું એટલું માઇંડ માઈદ માંએ બેસી જાઈને એટલે આ ચેપટર એગ દમ ઈ જી છે वेपार खातू, नफान उक्षान खातू, नफान उक्षान फालवनी खातू, पेटी माटे, खर्चा बद धाज, उधार बाजू, आवक बद धीज जमा बाजू तो अईया पण सेम जेटला पण खर्चा थाई छे एब दा खर्चा माल मिलकत निकाल खातानी उधार बाजू और जेटली जेटली पण आवक थाई छे एब दिज आवक माल मिलकत निकाल खातानी जमा बाजू चालो तो एटलू याद राखीशू अने दाखला नी शरुवाद करेशू फरी उख़त वारा गडिया जोता जेशू जेती आपने रिवीजन थाई दाखला नंबर 5 चे पेज नंबर 300 ने अग्यार चे एम आपने किदू छे के पेडी ना विसर्जन समय पागडी नी चोपडे किम्मत 56 जार शे तेनी कोई रकम उपजिती नती हवा तमें आया जोवन तो पागडी काई बाजू लखाई तो के साहिब पागडी आपने लखाई शे मिलकत लेना बाजू पागडी राइट आपागडी नू खातू बंद करी माल मिलकत निकाल खाता नी कई बाजू लई जावानू उधार बाजू तो आमनों लखवानी माल मिलकत निकाल खाते उधार ते पागडी खाते जमा तो यह लखी इस तारीक एक माल मिलकत निकाल खाते उधार 56,000 ते पागडी खाते जमा 56,000 हवे छेल्लो शब्द वाचो तेनी कोई रकम उपजती नथी एनो मटलब M थयो के आईया जी आपड़े पागडी लखी ने एपागडी M मजरावा देवानी शे एनू वेचान करवानू नथी करण के आपनने दाखला मा आपित दिदू छे कोई रकम उपजती नथी तो यह लखीश बाबत जे लखवानी हो परिक्सामा एवव आपेलू होई ने के बाबत जे वगर तोज बाबत जे नई लखवानी ने तर आमनांद भाली जाओं तो बाबत जे लखवानी तरान गु काउंसामा की दुहुएए ने बाबत जे वगर तो ज नई लखवानी काईनो की दुह तो लखीश नाकवानी बाबत जे पाघड़ीनू खातु बंद कर्यो तेना थैंकिए पागड़ीनू खातु बंद कर्यो तेना चाल एना बचिए बी जो डाब्ज समय पाका उख्राइब टमो आसर्वईयामा जमीन मकान 8 लाक और रोकान 2 लाक दर्षा वेलाझ छे 2 लाक आसर्वेलाई उख्ये 13. प्रथम खातो बंद करी जनाखवानू किद्धू एक नो किद्धू है यह लाउशू माल मिलकत निकाल खाता नी उधार बाजू लईए तो सव प्रथम पेली आमनों माल मिलकत निकाल खाते उधार ते पेली मिलकत कई छे जमिन मकान खाते जमा किटला रुपिया छे तो के आठ लाक रुपिया बीजी मिलकत कई छे तो के रोकान ते रोकानों खाते जमा किटला रुपिया छे तो के बे लाक उधार किटला थे या तो के दस लाक थे यो बाबत जी मिलकतो ना खाता बंद करिया ते ना अथ्वा तो तमे प्रोपर लखी शको के जमिन मकान खातू अने रोकान खातू बंद करिया तेना चल बीजी आमनों आमा बीजी आऊशे शुकाम जो आमा ना पड़ देती ती रकम कोई उपजती नथी अटले काई नी बीजी आमनों नहीं खाली खातू बंद करिया तेना अनुक्रमे नव लाख औने एक लाख पचास जार उपजिया छेल्लो शब्द रोकड छेके उदार एमा रोकड नी ओलख माटे उपजिया मलिया चुकविया याद होई तो आहीं आपने उपजिया एव शब्दा है पुलिशे जो उपजिये तो रोकड आवे तो रोकड उधार रोकड खाते उधार जो आया आतो ने खातू बंद करी अने जमीन मकान अने रोकान आया जे लाएवाता ने एने वेची अने क्या लही जावानू माल मिलकत निकाल नी जमा बाजो जमीन अने मकान अने रोकान पेली आमनों दती ने आया लाएवाता माल मिलकत नी उधार बाजो अचले माल मिलकत उधार लेके तो बीजी आमनों दमा माल मिलकत नी जमा बाजो लेई जावानू एटले आया हुँ लखिश्टे माल मिलकर निकाल खाते जमा हवे बेन प्रोपर मेंशन नहीं करवानू बेन जोइट 9 लाग प्लस 1 लाग पचास जार एटले के 10 लाग पचास जार 10 लाग पचास जार बाबत जे निचे लखी नाखवानी बाबत जे के मिलकतो नू वहेचनी करी तेना चाला एटले ना पची पेडी नी कुल मिलकतो 2 लाग छे जे पेएकी 4 मिलकती 40 लाग पचे 10 जार सहीत चोपडे मुल्य उपज थाई आनु माटे आपडे कोस्ट करू पड़िशे आवो दाखलो 3 गुर्मा पूछाई छे परिक्षामा तो आनी हूं जे गणतरी शे आनी एहूं गणतरी करिश अईया सवब्रथम आपने शुआ है पूछे आने आपडे यह चेने 3 नंबर दाखलो आपी दिले छे तो के 2 लाख मिलकतो छे आ कोस्टक दर्शावानू तान गुर्मा आदाखलो पूछाई कोस्टक दर्शावानू राइट एना पछे जे पेकी 4 मिलकत 40 टका छे दस जार सहित तो के 4 मिलकत 40 टका एक भाग यहां पीड़ो 4 मिलकत 40 टका तो के बीजो भाग पीड़ो स्थीर मिलकत इटली साइट टका होके छार दू आ0044 मिलकत थे औने 612 एक लाँख 20,000 स्थीर मिलकत स्थीर मिलकत तैने 45 मिलकत थेगे હવે આ એ સીએ જાર છે એમાં વીસ જાર છે એં રોકર છે એવું આપણને કિદુ છે વીસ જાર શું છે રોકર સોરી હવે આગળ બાચું છું આપણે ખાતુ બંદ કરવાનું સોપ્રથમ ખાતુ બંદ કરવાના બે ખાતા બંદ કરવા અન્ય ચાલું મીલકત અને સ્તીર મીલકત રોકરનું ખાતું બંદ થાય ને રેટ આગળ બાચું છું ચાપડે કી મૂલ્ય ઉપજ્યું એનો મૂટલા બેહં થાય કે આજે છે એની ઉપજ કિટલી તોકે સીક્તેર હજા અને એની ઉપજ કેટલી તોકે એક લાખ વીસ જાર ઉપજમાં આબેનું કરવાનું ટોટલ રેટ ઓકે ચાલો સૌપ્રથમ આપણ કરશું ખાતા બંધ મિલકતો છે તો મિલકતો ના ખાતા બંધ કરી માલ મિલકતો નિકાલ ખાતાની ઉધાર બાજું અન્ય ચાલુ મિલકત ખાતે જમાં તે બીન ચાલુ મિલકત ખાતે જમાં રઈટ અન્ય ચાલુ મિલકત ના હટા સીતે રજાર અને આના હટા એક લાખ વીસ જાર તો ટોટલ એક લાખ નેવુ હજાર દસ અજાર તો રોક કરતીએ નુ ખાતુ બંધ થાય નઈ આયાં હું લકીન આકિશ બાબત જે મીલકતોના ખાતા બંધ કરીયા તેના મીલકતોના ખાતા બંધ કરીયા તેના બીજે આમ૨ાં ચોપડે કિંમત ઉપજીયા ઉપજે તો રોકર આવે તો ઉધાર એલકિના કિશી રોકર ખાતે ઉધાર માલ મિલકત નીકાલ ની જમાં બાજું કેટલા રુપ્યા એક લાખ વીસ અને સીતેર જાર એક લાખ નેવુ હજાર તે માલ મિલકત નીકાલ ખાતે જમાં સેમ ચાપડે કિમત ઉપજી એક લાખ નેવુ હજાર એક લાખ નેવુ હજાર એક લાખ બાબત જે મિલકતો ની ચાપડે કિમત ઉપજી તેના હજ્યો મિલકતો ની ચાપડે કિમત ઉપજી તેના ત્યાર જોપડે પાગડી દર્શાવેલ નથી એનો મટલબ એમ થયો કે આઈયાં જે પાગડી છેજ ને તો એને માલ મિલકત નેકા તો રોકડ આવે તો ઉધાર તો એલખીશ રોકડ ખાતે ઉધાર તે આપણને બીજુ ખબર આચ્છે રોકડા ઉપજે તો રોકડ આવે તો ઉધાને બીજુ ખાતો હમેશા માલ મિલકત નિકાલ ખાતો તે માલ મિલકત નિકાલ ખાતે જમાં કેટલા રુપ્યા પચાસ જા રુપ્યા અને પચાસ જા રુપ્યા હયા લખી નાક્શું બાબત જે પાગડી ની કિમત ઉ પાંચ નંબર આને આપણે આપી દેશું પાંચ લેપટોપની કિંમત 35,000 છે પાઈ લેપટોપ ને કેવાઈ મિલ્કત તોએ લેપટોપ ખાતે ઉધાર કેટલા તોકે 35,000 તે માલ મિલકત નિકાલ ખાતે જમાં કેટલા તોકે 35,000 તે માલ મિલકત બાબજે લેપટોપનું ખાતુ બંદ કરીં તે ના તે લેપટોપનું ખાતુ બંદ કરીં તે ના આગળ બાજું શું એક ભાગીદાર તેને 25,000 માં લઈ જાઈ છે ભાગીદાર લઈ જાઈ છે જો ભાગીદાર લઈ જાઈ તો કબરશે લાબ લેનાર ખાતે ઉધાર તે લાબ આપનાર ખાતે જમાં આ જોથા જેપરનું લાબ તીયાગને હો અગ્યાર મૂડી અથવાતો ચાલુ ખાતે ઉધાર તે બીજુ ખાતું આપને હમેશા ખબર આછે માલ મિલકત નિકાલ ખાતું માલ લખીન આખીશ પતીસ જાર પતીસ જાર બાબત જે લખીન આખીશ બાબત જે શું છું છે લેપટોપ ભાગિદાર લઈ જાઈ તેના એક ભાગીદાર તેના સ્રિમતી જીની પેધીને આપીલી લોન ચાલીસ જાર ચુકવાનું સ્વિકારે છે સ્રીમતી જીની લોન આપણે બદધાને ખબર છે લોન કઈ બાજું આવે તેબ લોન આવે મૂડી દેવા લોન કઈ બાજું આવે મૂડી દેવા બાજુ લોન તો સૌપ્રથમ લોનનું ખાતુ બંધ કરવાનું જે વિદ્યાર્થિ મીત્રોને જુની ચોપડી હશે તો એ જુની ચોપડી માં એક જામનો દાપેલી છે પરંતુ જે વિદ્યાથ્યાથી દાખ્લો રક્ષુ ચેપ કેમ તો કે ઉદા હરણમાં સેમ આવોજ દાખ્લો છે ઉદા હરણમાં સેમ કેવો દાખ્લો આપેલો છે એજ દાખ્લો છે ઉકે એટલા માટે બે આમનો દવાલો કેશું સૌં પ્રથમ લોન મૂડી દેવા બાજું ખાતુ બંદ કરી માલ મિલ્કત નિકાલ ખાતાની જમા બાજુ લેજેએ સૌક્રથમ પેલી આમનો માલ મિલ્કત નિકાલ ખાતુ ઉજમાં તો ઉધાશું થાશે શ્રી મતી જી ની લોન ખાતે ઉધાર તે માલ મિલ્કત નિકાલ ખાતે જમાં કેટલા રુપ્યા છે તો કે ચાલીસ જાર ચાલીસ જાર ચાલીસ જાર આગળ લખીસ બાબત જે શ્રીમતી જીની લોનું ખાતુ બંધ કરીં તેના જીમતી જીની લોનું ખાતુ બંધ કરીં તેના બીજું બીજામાં આપણને શું છે તો કે બીજામાં હવે શું કરવાનું આઈની પછીનું પેઠીને આપલીલે લોન ચાલીસ જાર ભાગિદાર ચુકવાનું સ્વિકારે છે ભાગિદાર કેછે કે હું ચુકવી દશ પાછો વ્યકતી હે વોં ભાગિદાર ભાગિદાર ચુકવે તો ભાગિદાર આપણાર ખાતે જમાં તો ભાગિદાર લાભા પેછો તો એનું જમાં તો ઉધાર શુકર વાનુસાઈવ માલ મિલકત નિક કેટલા રુપ્યા તો કે 40,000 રુપ્યા અને 40,000 રુપ્યા ખાઇટ 40 જન 40 બાબજે લખી નાખવાની ભાગી દારે પત્ની ની લ ચુકવા નુસી કાર્યું તેના ઓકે ના પછી આ છો નંબર નો દાખી આયા ઉશે 7 આવક વેરાની જવાબદારી ત્રિસ જાર ચુકવાની થઈ જે ચોપડે નોંધેલ નંથી જે ચુકવી આપવી હવે તમે જોઓ આવક વેરાની જવાબદારી ચુકવાની થઈ ચોપડે નોંધેલ નંથી એનો મટલા બેહં થયો કે આવક પડે પણે યાં છેજ ને તો આવાસં જોગો માં તો આવાસં જોગો માં આપણને એટલું જ કિદું છે કે ચુકવાન ખર્ચા બદ્દાજ માલ મિલકત નિકાલ ખાતાની ઉધાર બાજુ હતા અને આવગ બદ્દી માલ મિલકત નિકાલ એટલે ખર્ચા જવાબદારી થઈ ચુકવાના છે ચુકવી દિધા છે એટલે માલ મિલકત નિકાલ ખાતાની ઉધાર તે રોકળ ખાતે જે માખાને ચુકવા રોકળ જાએ થૃસજા રૂપ્યા અને થૃસજા રૂપ્યા તેગ્યો બાબત જે લખી નાખવાની બાબત જે આવકવેરાની જવાબદારી ચુકવી તેના તેગ્યો આવકવેરાની જવાબદારી ચુકવી તેના ઓકે કણા વિદ્યાથી મિત્રોને વો પ્રશ્ન થતો શે કે સર આ બે બે આમનો ધુછે તો આપડે ધોરણ અજેને ટોટલ કરતા તો આમાં ટોટલ કરવાનું તો કે નઈ આમાં ટોટલ કરવાનું નઈ જે મારે દાખલો ગણાઈ જાઈ છે ઓકે ચાલો ત્યાર પછી આઠમો પરિક્ષા માં મોસ્ટ આમ્પી દાખલા છે ગણિવ ગુણનો દાખલો ત્રણ ગુણનો દાખલો અથવા થીએરી આમાં થી પુછાઈ શકે અને થીએરી માં શું પુછાઈ તો તુકનોંદ માલ મિલકત નિકાલ ખાતાની તુકનોંદ પુછાઈ શકે છે જો આમાં દાખલો નાવે તો મસ્ટોપ જોકે દાખલો જાવે છે પણ એકાદ બે વર્ષે ટુકનોદ પુછાઈ ગઈ છે એટલે ટુકનોદ એકદં સિંપલ છે તમે જે આ માલ મેરકલ નિકાલ ખાતામાં મે તમે સ્ટાટિંગ માજે સમ્જે ઉને એવુજ સમ્જેલું અંદર લખવાનું છે માલ મેલકર નિકાલ ખાતું કોને વાઈ તો કે પેધી ના વીસલ્જેન વખ્ટે મેલકતોને દેવાની ચુકવણી તો આ તો આ એંપી ટाइપ ચલો આગળ જોએ એના પછી વીસલ્જન વખ્ટે સમયે પેધી ના તમામ દેવા જટલા જટલા દેવા ના શીની બદ દાજ દેવુ ચુકુવઈ ગીઓ ભાગીદારની લોનપણ ચુકુવઈ ગે મટલબમાં જટલી જટલી મિલી જીટલા જીટલા દેવા તાય બદ ધાજ ચુકુવી દીદા અને પછી મિલ્કતમાં વધારો થયો પછી શું તયો મિલ્કતમાં વધારો એને શું કેવાઈ તો કેશર એને કેવાઈ નફો એને શું કેવાઈ નફો વધારો રુપ્યા એક મીલ્ક મિલ કેવેને ઉચે ને ને અખ્લેને ને કેવાં ને ન્ફાવાવને ને ન્રો કેટ્લો છે जो रकम घटे, आपने पेलो वेपार खातू, नफ़ाणुक्षान खातू, नफ़ाणुक्षान फाळावनी खातू, माल मिल्क अ सडित, नफफाणुक्षान हवाला खातू, इलेगी पुन्हमुल्यांगन खातू, एमा जिवुँ उत्तों, एव इस रिते, उधार बाजू जमा बाजु जो रकम घटे रकम घटे एवा शब्द नोपियो करूछू अईया खोड यह पछी काची खोट होए चोखी खोट होए वेचनी पात्र खोट होए के सेम माल मिलकत निकाल खाता मार उधार बाजु रकम घटे तो एने के वाई नफो राइट यहनो मतलब एम थियो के माल मिलकत निकाल खाता नी उधार बाजु होशे तो लखीश माल मिलकत निकाल खाते उधार एक लाख वीस जार त्राइने भागिदारोंने नफा नुक्षान ना प्रमार मा वेची देवानु छे ते ए ना मुडी अबलिक चालू खाते जमा ते बी ना मुडी अबलिक चालू खाते जमा ते सी ना मुडी अबलिक चालू खाते जमा कईया प्रमार्मा तो के 5 जेम 3 जेम 2 ना प्रमार्मा तो लखिश 1,20,000 गुणिया 5 भग्या 10 साइठजा रूपिया एमा आउशे साइठजा रूपिया एक लाक विश जार गुणिया 3 भग्या 10 चत्रिस जार रूपिया औने बे एक लाक विश जार गुणिया 2 भग्या 10 खतला आउशे 24,000 रूपिया यह लखिश 24,000 रूपिया रैट ओके चलो हवे तो कहीं यह बाबत जे लखिश नाकवानी तेना जेटला जेटला पन भागी दारो उखे बद्धाज भागी दारो उखे नफवानी आपड़े जे वहेचनी करी शे एनी वाद नहिया करवामा आपनने आवी छे रैट चालो एना पछी डाखला नमबर 9 पेटि ना विशलजन्सेंबया चोपड़े यंत्र 2 लाखना बत आवे ला शेए चोपड़े यंत्रा केटला ना शेए 2 लाखने यंत्राने माल मिलकत निकालनी उधार बाजु तो सवप्रथम पेला हुँ खातु बंद करी दवशु के माल मिलकत निकाल खाते उधार ते यंत्र खाते जमन रकम तो के बेलाख अने बेलाख बाबत जे लखिश बाबत जे यंत्र नू खातु बंद करी दवशु तेना त्यार बजी बीजु चोपड़े किम्मत उपजे छे उपजे तो रोकड आवे तो उधार तो यहां लखिश रोकड खाते उधार उधार बेलाख रूपया ते बीजु खातो हम्मेश आपन एक खबर जुए ते माल मिलकत निकाल खाते जमन बेलाख रूपया है यो चल आई यां लखिश नाखिश बाबत जे यंत्रनू वेचान करियू तेना एटला दाखला आपने गिणा आमा तमए एक वस्तु खोमन जोई याशे कई वस्तु कोमन जोई याशे कई वस्तु कोमन जोई याशे का उधार था तु होई का जुमा था तु होए ये नो मतलब यह में था आपणस एक वीगत माल लिकत कल्पाइबचошो दो जुमा धरने होल जुमा द्री मतमें जुमा, ुधार मलमिल्कत कल्पाइबws हो झातीा होता है माल मिलकत निकाल खाते जमां चे दरहेक दाखलामा एक कॉमन भी गत कई माल मिलकत निकाल खाते जमां ओके अई आ उंदू थेग्यूशे यह जे आमनों छे ने ए उन्धी तेही गेए छे शारू तेई आपड़े जोई यो यह नो मतले वेम तियो रिवीजन करवानी पन जरूर छे मिलकतो ना खाता बंद करी माल मिलकत निकाल खाता नी उधार बाजू माल मिलकत उधार, माल मिलकत जमा, यहां माल मिलकत उधार एविज रिते साथ माँ दाकलामा जोओ, माल मिलकत निकाल खातू उधार छे आठ माँ दाकलामा अपन माल मिलकत निकाल खातू उधार कौमन छे अने ए थाई छे उधार हैट एविज रिते अई आपन आपने जोई हो माल मिलकर निकाल खातू उधार माल मिलकर निकाल खातू जमा एने पछीनों दाखलो जोई है 10 कोई एक भागीदार पेडिना विसल जन्नी कारिये वाही करवानू स्विकारे छे कोई एक भागीदार छे ए शू करे छे पेडिमा विसल जन्न थाई छेने ए विसल जन्नी कारिये वाही करवानू चुक वानू स्विकारियू छे के हुँ पेडिमा जे पन विसल जन्न खर्च थशे ए हुँ चुक विदेश ये भागीदारे आपने एवकी देलू छे त्यार बचीशूं की दूछे तो के तेना बदलामा तेने महंताना तरीके 20,000 रूपया तेना बदलामा तेने महंताना तरीके कितला 20,000 रूपया आपवानू नक्की करियो छे महंताना तरीके आपड़े तेने 20,000 रूपया आपवानू पेठी ये तेने 20,000 रूपया पेठी नो खर्च पेठे 12,000 चुक विया पेठी ये तेने खर्च पेठे कितला चुक विया 12,000 आपड़े चुक वेला छे ओके चालो तो चालो सवब्रथम आमा आपणने एक जामनों धाउश कोई एक भागी दारे कि दुके पेठी तारे 20 जन खर्च नती चुको वो हुँ चुक विदेश तो एना बड़ला मा एने पेठी मेहनताना तरीके केटला आएपा 20,000 पेठी ये किदू ओर और नक्की गिरू केटलो खर्च थाशे तो के 20,000 थाशे पेठी ये भागी दारने 20,000 रूपय आपई दीदा पन ओरिजनल मा खर्च केटलो थेए 12,000 रूपयाज थेए तो होए तो माल मिलकत निकाल खाता नी उधार बाजू तो सवुप्रथम लख़िश पेलू माल मिलकत निकाल खाते उधार केटला रूपयाचू कोई बार छे तो के 20,000 रूपयाँ 20000 आय पाता ने पच्छी शुँ थयू तो के खर्च पेटे केटला छे 12000 रूपिया हैट खर्च पेटे केटला छे 12000 रूपिया रोकडा जाई शे ते रोकड खाते जमा केटला रूपिया 12000 रूपिया साएब 8000 रूपिया नो different आएवो, केटला नो 8000 रूपिया नो different हैवो आपड़े तो केटला चुकवी दिधा शे भाई, आपड़े तो 20,000 चुकवी दिधा शे डिफ्रेंट है वो तिया उशे ते भागीदार ना मुडी अबलिक चालू खाते जमा पेटी है तो 20,000 चुक विद्धिधार शे 20,000 खर्च थाशे जो पन ओरिजनल माँ खर्च केटलो थे यो 12,000 तो भागीदार पासे 22,500 खर्च एटला भागीदार ने 5 केटलो थेओ बाइ आठ जारू रुप्या राइट आं याँ बाबत जे लिखी नाश्यू बाबत जे विचलंखर्च भागीदारे चुक वाणू स्विकारियो तेना यह लेकी नाश्यू विसळंखर्च भागीदारे चुकववानू स्विकार्यू तेना ठीक्यों टोटल करवानी जरूर न थी चाल त्यार पच्छी छे पेढ़ी ना विसर्जन समय देवादार एक लाख विस जार लेंड़ दार साइठ जार एक भागीदार विस्ट का ओची किम्मते देवादारो ले लेंड़ दारो ने चुकवए छे चल शवप्रथम देवादार औने लेंड़ दार एन आपड़े खाता बंद करी देवी चल शवप्रथम पेलो देवादारो आवे मिलकत लेना बाजो खातू बंद करी माल मिलकत निकालनी उधार बाजो देवादार खाते जमा किटला एक लाख वीस जार राइट चल बाबत जे लकी नाखवानी बाबत जे बीजो कि देवादार आवे खाता बंद करी आ तेना बीजो लेंड़ दारो आवे बाजो आवे लेंड़ देवा बाजो खातू बंद करी माल मिलकत निकाल खाते जमा राइट बाबत जे लकी नाखवानी ये लेंड़ दार नो खातू बंद करी तेना केटला तो के साइठ जार अने साइठ जार हवे गणा बद्धा विध्यार्थी मित्रों हवे पची भूल करेशे त्यांती जोजो वीष्टका ऊची किम्मते देवाधारो लेश्यल्य शांइिटी। छे, लेंग दारों चे, एतो सेम ना सेमय चे, ओके, भागी दारों विष्टर का ओची किम्मते देवा दारों ले, घ्राहकों ले, और आटले इनकों मतलब ब्हुमतियों ग्राहक 10-10 ले, ले शे, तो इतो लाभले ना, तिया, और लाभले ना, घ्राहक Дारोंये Op Allah चालू खाते उधार भागिदार ना मुड़ी ओबलिक चालू खाते उधार बिजु खातो तो आपने हमेशा कबर अच्छे ते माल मिलकत निकाल खाते जमार विश्टका ओची किम्मत एक लाख विश्टजार माइनस विश्टका अलेके चन्नुहजार उपिया अया लखी नाखी चन्नुहजार अने चन्नुहजार राइट बाबद जे लेकिना कोनुक एक भागिदार देवादार लेवानू श्रिकार्यू तेना बाबद जे चोथू देवादार अटले ग्राह को भागिदार है कितु के हूँ चुक विदेश अटले भागिदार लाभापनार भागिदार लाभापनार होए तो माल मिलकत निकाल खात उशू थाई ते भागिदार ना मूडी अबलेक चालू खाते जमा कितला तोके साइठ जा रूपया अने साइठ जा रूपया त्रान गुण ना आएमपी दाकला आवी रितना पुछाई छे ध्यान राग जो एव लाग है तो फरी वकत वीडियो रिवाइड करीने जो एले जो मलिए नेक्स्ट क्लास मा जय हींद जय बारात